नमस्कार। राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बारां से मैं डॉक्टर राकेश वर्मा, सहायक आचार्य, राजनीति विज्ञान विभाग, आप सभी का इस ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करता हूँ। प्यारे बच्चों, बीए सेकेंड ईयर का द्वितीय प्रश्न पत्र भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, इस पुस्तक का हम अध्ययन कर रहे हैं। यह पुस्तक भारतीय संविधान में दिए गए उपबंधों तथा वर्तमान में प्रचलित राजनीति और व्यवस्था के संबंध में लिखी गई पुस्तक है। इस पुस्तक का अध्ययन करना हमारे लिए इसलिए आवश्यक है क्योंकि हमें भारतीय संविधान का अध्ययन करना तो आवश्यक है ही है, साथ में जो राजनीतिक व्यवस्था हमारे चारों तरफ घूम रही है, जो चीज़ें चल रही हैं, जो समस्याएँ हैं, उनके निराकरण है और समस्या कैसे पैदा होती है, इन चीज़ों का भी हम अध्ययन कर रहे हैं। इसी संदर्भ में आज हम चलते हैं सांप्रदायिकता और धर्म, धर्म और सांप्रदायिकता। हम बात करते हैं धर्म की पहले कि धर्म क्या होता है। धर्म वो विचार होते हैं जिसके आधार पर हम एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और एक आस्था उस विचारधारा में होती है। वो आस्था हम चाहे किसी भी रूप में दे सकते हैं। ईश्वर कहाँ विद्यमान है इस बारे में कई लोगों ने लिखा है, कई संत महात्माओं ने लिखा है। ईश्वर के क्या रूप हो सकते हैं, उसके क्या नाम होंगे, ये भी कई संत महात्माओं ने बताया है। पैगंबर, मौलवी, फादर, इन्होंने बताया कि ईश्वर क्या है। यदि हम, हम उस आस्था के विषय को आंतरिक मन में स्वीकार करते हैं, वहां तक ठीक है, परंतु उसके आधार पर हम किसी से भेदभाव या दुर्भावना रखते हैं तो वो सांप्रदायिकता कहलाती है। सांप्रदायिकता का सीधा सीधा अर्थ है जिसमें किसी धर्म अथवा भाषा के आधार पर किसी समूह विशेष के हितों पर बल दिया जाए, उन हितों को राष्ट्रीय हितों से भी अधिक प्राथमिकता दी जाए तथा उस समूह से पृथकता की भावना उत्पन्न की जाए या उसको प्रोत्साहन दिया जाए। प्यारे बच्चों, हम पहले भारतीय हैं। हमारे मन में और राष्ट्रीयता का होना अति आवश्यक है, क्योंकि राष्ट्रीयता हमारे मन जहन में होनी चाहिए। हम भारत के निवासी हैं, हमारे लिए प्रथम हमारा भारत देश है। परंतु कुछ लोग संकीर्ण विचारधारा रखते हुए अपने धर्म, जाति, संप्रदाय को महत्व देते हैं, जो कि गलत है। जो इन चीज़ों को महत्व दे करके कार्य करते हैं, वही सांप्रदायिकता कहलाती है। अब हम चलते हैं सांप्रदायिक ये जो संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द को दिया गया है। भारतीय संविधान ये कहता है कि भारत का कोई धर्म नहीं होगा, परंतु हम इसका अर्थ ही लगाएँ कि भारत अधर्मी है। भारत का कोई धर्म नहीं है, परंतु भारत अधर्मी नहीं है। भारत, हिंदुस्तान, इंडिया, यह सभी धर्मों को समान मानता है। संविधान द्वारा भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया। फिर भी भारतीय राजनीति में धर्म की एक विशेष भूमिका है। हम धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना स्थापना तो कर पाए हैं, परंतु धर्मनिरपेक्ष समाज की नहीं। धार्मिक विभिन्नता के कारण समाज में विभिन्न प्रकार के तनाव पैदा होते हैं और इन तनाव को बढ़ाने में राजनीतिज्ञ जो नेता लोग हैं, उनकी अहम भूमिका होती है। इससे उनके स्वार्थ तो सिद्ध हो जाते हैं, परंतु एक संप्रदाय में रहकर लोग कटुता पैदा कर लेते हैं। कभी आप देखें कि हम जिस गली मोहल्ले में रहते हैं, साथ साथ रहते हैं, सभी धर्मों के निवासी उसमें रहते हैं, क्यों हम राजनीतिक स्वार्थों के पीछे आकर के हमारे पड़ोसी भाई से दुश्मनी मोल लेते हैं। इससे उनका राजनीतिक तो सिद्ध हो जाती है, परंतु हमारे मन में एक कटाव पैदा होता है, जिससे हमें डर की भावना हमेशा, असुरक्षा की भावना बनी रहती है।
स्वाधीनता के बाद जब स्वतंत्र हम हुए, उसके बाद चुनाव की राजनीति में धर्म की और संप्रदाय की नकारात्मक भूमिका पनपने लगी। इस बारे में किसी ने लिखा है कि पहले लोग समझते थे कि राजनीति धर्म और संप्रदाय का शोषण करती है, पर अब हालत यह हो गई है कि धर्म और संप्रदाय राजनीति का शोषण करने लगे हैं। एक तरफ़ से संप्रदाय राजनीतिक दलों के लिए वोट बैंक बन गए हैं। राजनीतिक राजनीतिक शक्ति के रूप में धर्म और संप्रदाय का खूब दुरुपयोग हो रहा है। राजनीतिक दल संप्रदाय एवं जाति की घटती बढ़ती निष्ठा के खिलौने बनकर रह जाते हैं। प्यारे बच्चों, राजनीति में लोग बाग धर्म से स्टार्ट होकर जाति और जाति से खत्म होकर के परिवारवाद पर समाप्त हो जाती है। हमें इस चीज़ को समझना चाहिए। फूट डालने के लिए धर्म आता है, फिर उसके जाति आती है, जाति के बाद परिवार आता है। हमें ये जो स्वार्थ सिद्धि के लिए कार्य करते हैं, उनसे दूरी बनाए रखना हमारा कर्तव्य रहता है। आगे बात करते हैं धर्म और राजनीति। धर्म और राजनीति में संबंध देखते हैं कि किस प्रकार है। जब हम भारत, जब हमारा भारत आज़ाद हुआ और धर्म और संप्रदाय के आधार पर भारत में राजनीतिक दलों का गठन हुआ। आज़ाद भारत में धर्म और संप्रदाय के आधार पर राजनीतिक दलों का गठन हुआ। जैसे मुस्लिम लीग, स्वतंत्रता आंदोलन के समय पर मुस्लिम लीग का वर्चस्व था। शिरोमणि अकाली दल, राम राज्य परिषद, हिंदू महासभा आदि राजनीतिक दलों के निर्माण में धार्मिक सांप्रदायिक तत्वों की महत्वपूर्ण भूमिका रही। यदि सांप्रदायिकता एक रोग है और वह एक संक्रमण भी है, तो इन दलों के शासन और राजनीति पर प्रभाव सहज ही आंका जा सकता है। ये सांप्रदायिक दल राजनीति में धर्म को प्रधानता देते हैं। धर्म के आधार पर चुनाव में प्रत्यक्षियों, जो प्रत्याशी होते हैं, उनका चयन देखा जाता है। चुनाव में धार्मिक मुद्दों जैसे गोवध को बंद करने आदि चीजें उठाई जाती हैं। संकुचित भावना धार्मिक रूप में फैलाई जाती है।
जनसंघ पर सांप्रदायिक दल होने के आरोप बहुत लगाए जाते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे के वर्षों में भारतीय जनता पार्टी ने अपने आप को जिस प्रकार मंदिर विवाद के साथ जोड़ा, उसके आधार पर इस पार्टी पर भी कुछ लोगों द्वारा सांप्रदायिकता का आरोप लगाया जाता है। वस्तुतः कांग्रेस और साम्यवादी दल सहित अन्य राजनीतिक दल भी सांप्रदायिकता से मुक्त नहीं है। केरल में ईसाई समुदाय के लोग कांग्रेस का एक ऐसा गठजोड़ रहा है जिसमें सांप्रदायिकता कहा जा सकता है। यहाँ तक कि साम्यवादियों ने भी कुछ जगहों पर और कतिपय प्रयोजनों के लिए सांप्रदायिक क्षेत्र तैयार कर लिए गए। धर्म और निर्वाचन राजनीतिक दल जो है, जो राजनीतिक दल है, उन्होंने भी इन चीजों को जोड़े रखा। हिंदुत्व की भावना, मुस्लिम की भावना, ये मिलकर के एक राजनीतिक दल बना लेते हैं के बाद। हालाँकि प्यारे बच्चों, राजनीतिक दल किसी भी संप्रदाय या धर्म के प्रति आसक्त नहीं रहता है, क्योंकि राजनीतिक दल जब सत्ता में आता है तो उसके लिए संपूर्ण भारत एक परिवार हो जाता है। परंतु कुछ लोग अपने निजी स्वार्थों को ध्यान में रखकर वोट बैंक की राजनीति कर कर इन दलों को दूषित कर देते हैं, जो कि भारतीय राजनीति में बहुत ही घातक है। धर्म और निर्वाचन की बात करते हैं। भारत में अधिकांश राजनीतिक दल और उनके नेता चुनाव में धर्म और संप्रदाय की दलीलों के आधार पर वोट मांगते हैं। हम अभी जब चुनाव होते हैं, कभी आप उन चीज़ों में देखना, जब आप वोट डालने के लायक हो जाए तो उस समय आपके आसपास वो लोग आएँगे जो लोग आपको धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर आपसे वोट मांगेंगे। बच्चों, वोट डालना आपका अधिकार है, मतदान नहीं है, ये बात का अधिकार है। दान का अर्थ ये है कि आपने दे दिया तो भूल गए, परंतु आप वोट का अधिकार यूज कर रहे हैं। आप ऐसे प्रतिनिधि को भेज रहे हैं जो प्रतिनिधि भारत के राष्ट्र निर्माण का कार्य करेगा, जिसके जहन में भारत की भावना होगी, राष्ट्र की भावना होगी, न कि किसी जाति और धर्म की भावना होगी। हमें हमारे वोट के अधिकार का उपयोग तभी करना चाहिए, अच्छी जगह करना चाहिए, व्यक्ति का चयन करना चाहिए, न कि धर्म का, जाति का।
हम जाति धर्म के रूप में बढ़ जाते हैं, जो कि गलत है। व्यक्ति अपने वोट का अधिकार राष्ट्र निर्माण के लिए करे, राष्ट्रवादी भावना हो, जाति धर्म की नहीं। परंतु राजनीतिक दल भोली वाली जनता को जाति और धर्म के आधार पर बांट करके वोट वसूलने का काम करती हैं और उनका एन के एन प्रकार काम होता है सत्ता प्राप्त करना। वोट बटोरने के लिए मठाधीशों, इमामों, पादरियों और साधुओं के साथ साठगांठ की जाती है। मतदान की अवसरों पर मत मांगने वाले, मतदान करने वालों के आचरण पर धार्मिक तत्व छाए रहते हैं। 1977 और 1980 के लोकसभा चुनाव में दिल्ली की जामा मस्जिद के शाही इमाम की भूमिका के आधार पर आसानी से समझा जा सकता है कि धार्मिक नेता राजनीतिक दलों से मुस्लिम संप्रदाय के वोटों का किस प्रकार सौदा करते हैं। राजनीतिक नेता की भांति शाही इमाम ने चुनाव सभाओं में भाषण दिए और मुस्लिम संप्रदाय के मतदाताओं को किसी विशेष राजनीतिक दल के पक्ष में मतदान करने की प्रेरित किया। किसी संवाददाता ने लिखा है कि सवाल उठता है कि समाजवाद और गणतंत्र की बात करने वाले अगर इमाम के नाम से वोट मांगना चाहेंगे तो हो सकता है कि बलराज मधाके जैसे लोग शंकराचार्य के नाम पर वोट मांगने लगे। फिर क्या इस देश में इमाम और शंकराचार्य के बीच चुनाव लड़ा जाएगा? अभी आप देखिए, कुछ साधु संतों ने भी चुनाव लड़ने का प्रयास किया और कुछ इसमें सफल भी हुए। पंद्रहवीं और लोकसभा चुनाव में भी धर्म और संप्रदाय के प्रश्नों से पूर्णतः मुक्त नहीं रहा। अगला है राजनीति और धार्मिक दबाव समूह। धार्मिक संगठन भारतीय राजनीति के सशक्त दबाव समूह की भूमिका अदा करते हैं। ये धार्मिक गुट शासन की नीतियों को प्रभावित करते हैं और कभी-कभी अपने पक्ष के अनुकूल निर्णय भी करवा लेते हैं। उदाहरण के लिए हम बात करते हैं, हिंदुओं की आपत्ति और आलोचना के बावजूद हिंदू कोड बिल पास कर दिया गया, किंतु दूसरे संप्रदायों के संबंध में ऐसा कोई साहसपूर्ण कदम नहीं उठाया गया। मुसलमानों को अब देखिए, जो तीन तलाक वाला मुद्दा था उसमें कितना विरोध हुआ।
स्वतंत्रता के बाद अनेक मुस्लिम संगठनों जैसे जमीयत उल उलेमा हिंद ए हिंद, जमायत शरिया, जमायत इस्लामी आदि ने कम से कम तीन बातों के लिए सरकारी नीतियों को प्रभावित कर दिया और दबाव गुटों की भूमिका अदा करने ये तीन बातें हैं। उर्दू को संवैधानिक संरक्षण दिया जाए, अलीगढ़ विश्वविद्यालय का अल्पसंख्यक स्वरूप बनाए रखा जाए और मुस्लिम पर्सनल लॉ के बारे में कोई भी तब्दीली न की जाए। उन्नीस सौ छियासी में मुस्लिम वर्ग के सांप्रदायिक दबाव ने मुस्लिम महिला संरक्षण कानून पारित करवाया, जिससे शाहबानो विवाद के में सर्वोच्च न्यायालय का प्रगतिशील निर्णय शून्य हो गया। धार्मिक आधार पर मंत्रिमंडल का निर्माण। जब चुनाव होते हैं, वोट धार्मिक आधार पर लिए जाते हैं, जाति के आधार पर लिए जाते हैं। जब सत्ता प्राप्त कर लेता है कोई दल, तो वो देखता है कि अपने मंत्रिमंडल में योग्यता को न देख करके धार्मिक और जाति के आधार पर अपना मंत्रिमंडल बनाता है। ये आप देखते होंगे, जब चुनाव होते हैं, किसी पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिलता है, तब दूसरे अखबार में हम पढ़ते हैं कि इस जाति का ये मंत्री, इस जाति का ये मंत्री। हमने चुन के लिए उनका चुनाव इसलिए किया है कि वो राष्ट्र निर्माण का कार्य करें, देश को प्रगति की तरफ लेके जाए। परंतु जब मंत्रिमंडल का निर्माण होता है, उस समय जाति की विशेष भूमिका और धर्म की विशेष भूमिका वो राजनीतिक दल करता है। केंद्र राज्यों में मंत्रिमंडल बनाते समय सदैव इस बात को ध्यान रखा जाता है कि प्रमुख संप्रदाय और धार्मिक विश्वास वाले व्यक्तियों को उसमें प्रतिनिधि मिले। केंद्रीय मंत्रिमंडल में अल्पसंख्यकों जैसे मुसलमानों, सिखों, ईसाइयों को सदैव प्रतिनिधित्व दिया गया है। जब हम बात करते हैं कि मंत्री जिसको बनाया जाए वो योग्य होना चाहिए, उसके लिए जाति धर्म महत्वपूर्ण होना चाहिए और वो इतना पढ़ा लिखा भी होना चाहिए कि भारत की राजनीति को समझ सके, भारत के संविधान को समझ सके, भारत की राजनीतिक व्यवस्था को समझ सके, उसको भारत का भूगोल याद हो, भारत की अर्थव्यवस्था याद हो। और मंत्री पद उसी व्यक्ति को दिया जाना चाहिए जो उस विषय का विशेषज्ञ हो, तो भारत राष्ट्र विकास की ओर प्रगतिशील होगा।
अगला है धर्म और राष्ट्रीय एकता। धर्म और सांप्रदायिकता राष्ट्रीय एकता के लिए घातक माने जाते हैं। धार्मिक मतभेदों के परिणाम स्वरूप ही हमारे देश का विभाजन हुआ और उसी के आधार पर आज भी विघटनकारी तत्व सक्रिय हैं। बच्चों, आपको याद होगा कि जब हम आज़ाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस समय धार्मिक आधार पर पाकिस्तान का अलग निर्माण हुआ, जो कि गलत है। आज भी कई राज्यों की मांग जब की जाती है तो धर्म के आधार पर की जाती है। कई जगहों के नाम परिवर्तित किए जाते हैं, धार्मिक आधार पर किए जाते हैं, जबकि हमारा लक्ष्य राष्ट्र की एकता को बनाए रखना है, राष्ट्र निर्माण के कार्य करने चाहिए। अगला, राज्यों की राजनीति में धर्म की प्रभावकारी भूमिका। धर्म और धार्मिक समुदाय को भारतीय राजनीति में कितना प्रभाव और केरल है, केरल और पंजाब राज्यों की राजनीति में इसे हम देख सकते हैं। केरल की राजनीति में ऊपरी ऊपर देखें तो वामपंथी रंग से रंगा हुआ नजर आए, किंतु उसका अंतरंग धार्मिक और सांप्रदायिक गुटों में गठजोड़ बनता है। राज्य राजनीति में दो प्रकार के दबाव समूह पाए जाते हैं, सांप्रदायिक और व्यावसायिक। सांप्रदायिक दबाव समूह में नैयर सर्विस सोसाइटी, श्री नारायण धर्म परिपालन युगम और अनेक ईसाई संगठन प्रमुख है। धर्म और राजनीति का अंतःक्रिया समझने के लिए पंजाब राज्य की राजनीति का विशेष महत्व रखती है। पंजाब की राजनीतिक राजनीति अकाली दलों के आंतरिक राजनीतिक तथा सशक्त समृद्ध शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति के निर्वाचनों के इर्द गिर्द घूमती रही। बच्चों, आज हमने जो देखा सांप्रदायिकता की बात की। बच्चों, एक बात आती है कि हम राष्ट्र को महत्वपूर्ण है, हमारे लिए हमारा भारत महत्वपूर्ण है। याद करो उन लोगों को जिन्होंने भारत को आज़ाद होने कराने के लिए अपनी जान और बच्चों की कुर्बानी दी। हम जिस आज़ादी का उपभोग कर रहे हैं, यह आज़ादी हमें ऐसे ही नहीं मिली है। क्यों हम धर्म, जाति, संप्रदाय के आधार पर बट रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। जब भी चुनाव हो तो एक बात मैं दिल में हमेशा रखनी चाहिए कि हम जाति धर्म के आधार पर वोट ना दे करके एक योग्य व्यक्ति को चुनाव करें। वो योग्य व्यक्ति राष्ट्र के प्रति भावना रखेगा।
जाति धर्म की संकीर्ण भावना हमें अलग अलग भागों में बांटती है। आप उन दिनों को याद कीजिए जिन दिनों में ब्रिटेन ने, अंग्रेजों ने हम पे आक्रमण किए, हमारी सारी संस्कृति को तहस नहस करके रख दिया, हमारी एकता को तहस नहस करके रख दिया। इसलिए प्यारे बच्चों, अपने विवेक से यूज करें। धर्म, सांप्रदायिकता, जाति के बंधनों से मुक्त होकर के भारत के लिए, राष्ट्र के लिए अपना काम करें। इसी क्लास में इतना ही। सभी का धन्यवाद। Thanks of all.